स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उज्ज्वला योजना 2.0 के बारे में। तो इस वीडियो के साथ बने रहें क्योंकि इस वीडियो में आपको इस योजना की पूरी जानकारी मिलेगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे तो पहले एक योजना चलती थी जिसका नाम था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, जिसके अंदर लोगों को गैस कनेक्शन फ्री में दिए जाते थे। गैस कनेक्शन के साथ में लोगों को जो चूल्हा और सिलेंडर दिया जाता था उसका जो है वो सरकार चार्ज काटती थी। लेकिन प्रधानमंत्री उज्जवला योजना 2.0 के अंतर्गत अब लोगों को गैस कनेक्शन तो फ्री में दिए जाएंगे ही, उनके साथ साथ चूल्हा और सिलेंडर भी फ्री में दिया जाएगा और इसका कोई चार्ज नहीं कटेगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि कौन इस योजना का फ़ायदा ले सकता है। तो यहाँ पर आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री उज्जवला योजना 2.0 का फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ औरतें ले सकती हैं। जिन औरतों की उम्र 18 से ऊपर है वो इस योजना का फ़ायदा ले सकती हैं। इसके अलावा उस औरत के परिवार में कोई दूसरा एलपीजी कनेक्शन नहीं होना चाहिए। वो औरत एससी, एसटी और जो है पिछड़े वर्ग या गरीब परिवार से होनी चाहिए, तो जो है वो इस योजना का लाभ ले सकती हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं आवश्यक दस्तावेजों के बारे में। दस्तावेजों में Aadhaar card, ration card, bank account, IFSC code और परिवार में जितने भी मेंबर 18 से ऊपर हैं उन सभी के आधार कार्ड भी डॉक्यूमेंट्स के रूप में काम में लिए जाएंगे। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इसके आवेदन करने के तरीके के बारे में। तो यहाँ पर इसका आवेदन दो प्रकार से होता है, पहला ऑनलाइन और दूसरा ऑफलाइन। अगर आप ऑफलाइन तरीके से करना चाहते हैं इसका आवेदन तो आप सीधे गैस एजेंसी में जाके ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं गैस एजेंसी में दे सकते हैं और इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी एक वेबसाइट है जहाँ से हम इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। वो कैसे होगा चलिए देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमें सबसे पहले क्रोम के अंदर टाइप करना है pm ujjwala yojana। तो यहाँ पर हमारे सामने लिखा हुआ आ चुका है। मैं यहाँ पर सीधे यहाँ से सर्च कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर सर्च करने के बाद हमारे सामने ये पहली वेबसाइट आ गई है जहाँ लिखा हुआ है www.pmuy.gov.in और इसके नीचे लिखा हुआ है न्यू उज्ज्वला 2.0 कनेक्शन PMUY। तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। अब हमारे सामने ये जो इंटरफेस खुल चुका है, ये जो है वो इस योजना का ऑफिशियल इंटरफेस है और ये इस योजना की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ से हम इस योजना के बारे में जानकारी ले सकते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट इस योजना के लिए चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी चाहिए और हम कैसे जो है इसके लिए यहाँ से आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पर इस वेबसाइट से हम इसके लिए आवेदन भी कर सकते हैं।
तो यहाँ पर जो भी मैंने आपको क्राइटेरिया बताया है, जो भी योग्यता बताई है इस योजना के लिए, वो सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। आप देख सकते हैं ये जो है एलिजिबिलिटी है और उसके बाद ये डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट हैं, ये देख सकते हैं जो कि मैंने आपको बताई हैं। और यहाँ से ये नीचे जो लिखा, यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है ऑनलाइन पोर्टल, तो हमें इस पर क्लिक करना है। यहाँ से ही हम इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे ऑनलाइन। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर मेरे सामने जो है तीनों गैस कंपनियों का नाम आया है। पहले, पहली है इंडियन, दूसरी है भारत गैस और तीसरी है एचपी गैस। तो आप इन तीनों में से किसी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, सभी के लिए ये योजना मान्य है। मैं यहाँ पर इंडियन गैस के लिए सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अभी यहाँ पर लोड ले रहा है। सेलेक्ट करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहां पर हमें अपने मोबाइल नंबर रजिस्टर करके यहां पर जो है यहां की कस्टमर आईडी बनानी है और उसके बाद आगे जो है फॉर्म का प्रोसेस होगा कि ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाएगा। पूरा प्रोसेस जो है ये आईडी बनाने के बाद आगे खुलेगा। और जो जैसा कि मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, वो सब कुछ आपको इस फॉर्म में आगे देखने को मिलेंगी यहाँ पर आईडी क्रिएट करने के बाद। और आप जो हैं यहाँ से इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। बाकी इस योजना से जुड़े हुए जो भी इम्पोर्टेंट लिंक होंगे वो मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। और आपको एक बात और बता देता हूँ मैं, अगर आप ऑफलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आप सीधे गैस एजेंसी में जा सकते हैं, आपके वहाँ की, चाहे कोई सी भी हो, इंडियन हो, भारत गैस हो या फिर एचपी हो, आपको वहाँ पर जाना है और अपने जो डॉक्यूमेंट हैं जो कि मैंने आपको वीडियो में बताया वो सभी लेके वहाँ पर जाना और वहाँ पर आप वो डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। गैस एजेंसी वाले आपका फॉर्म तैयार कर देंगे या फिर आप उनके पास से फॉर्म लेके तैयार कर सकते हैं और इस तरह से आप इसके लिए ऑफलाइन आवेदन कर पाएंगे। और ऑनलाइन का तरीका भी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है, वही डॉक्यूमेंट यहाँ पर भी लगेंगे। बस यहाँ से हम सीधे फॉर्म बस यहाँ से हम सीधे फॉर्म भर पाएंगे। आगे का प्रोसेस जो है आईडी बनाने के बाद दिखेगा। तो यही है वीडियो और इसी तरह से जो है इस योजना के लिए आवेदन किया जाता। धन्यवाद।